जहिंद एप्रिवन मैं साहिल कुमार आप सबका डिफेंस मेरनिया पर वेलकम करता हूँ आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ आपके एफकेट क्वेश्चन के बारे में जो कि आपके एफकेट किसमें आयते 1 2021 में ठीके और उन question के background के कुछ question जाकि आपके अगर अगले paper में कुछ question आते हैं तो आपके मिल जाएं मतलब कि एक question के अंदर हम कम से कम 5 से 6 question को सीखेंगे और उसके background को भी जानेंगे और ये question 100% repeat होते हैं I can assure you कि अगर आप इस after GKK complete series को follow करते हो तो आपके 10 to 15 marks definitely आएंगे Part 1 जिन्होंने नहीं देखा है Please Part 2 से पहले Part 1 भी देख लेना Part 2 के बाब भी देख लेना ताकि आपका revision बना रहे And yes, I am thankful to all of you आप सब इतना प्यार और support दिखाते हो आपने Part 1 को बहुत प्यार दिखाया I am thankful to all of you Thank you so much guys चलिए, start करते हैं पहले question से पहला question है In which year India backed its first medal in Paralympics ये question आपका आया था AFCAT 1.21 जिन्होंने paper दिया होगा उनको पता होगा The right answer is 1972 में इंडिया को अपना पहला Paralympics medal मिला था Paraswimmer Muralikan Petker को मिला था जब आपके games जर्मनी में हो रहे था अब आपको मैं ध्यान दू AFCAT जो है question put up कर सकता है कि जो इंडिया को पहला Paralympics medal मिला वो कितने मतलब वो क्या था वो किस टाइब का swimming था तो आप बोलोगे 50 meter freestyle का कभी कभी tournament का nature भी आपकेट पूछ लेता है Second thing ये जो Paralympics games है जब games की बात हुई है तो आप एक chart बना लोगे जहाँ पर आप डिसकूस करोगे कि Paralympics last वाला कभ हुआ था next कभ होने वाला है हमारे कौन से winner थे और किनों का medal नहीं मिले थे तो इन बातों का आप ध्यान रखोगे first time कहा हुआ था ये सारे चीजे आपके एक chart पे आपके दिवाल पे होनी चाहिए चलिए अब मैं आपको बताता हूँ ऐसे events जहाँ पे इंडिया ने पहली बार medal जीता अगर मैं Olympic की बात करूँ देखो बहुत ध्यान से सुनना अगर मैं Olympic की बात करूँ तो 1952 में KD जादव ने KD जादव ने पहली बार individual medal जीता ध्यान से सुनना 1952 में individual medal मतलब कि single participate किया और single जीता लेकिन अगर मैं team की बात करूँ तो इंडिया को 1928 मही Olympics में hockey के अंदर medal मिल गया था तो एक बार ध्यान रखेंगे जब पूछा जाएगा आपसे question कि first individual medal won in Olympic by any Indian तो आप 1952 टिक करोगे by KD जा दो अगर first के वाल Indian medal पूछेगा तो आप 928 क्लिक करोगे second question ये बन जाएगा कि after independence and before independence after independence 1952 before independence 928 चीज के ध्यान रखोगे एक बार मैं फिर से clear कर देता हूँ medal Olympic में दो टाइप के होता है पहला होता है team कि किसी team को मिलता है दुसरा होता है individual individual में swimmer हो गए tennis player पा तो ये सारी चीज़ें होगी suitors हो गए ये हो गए तो team में इंडिया ने पहला अपना medal जीता था वो team ने कब जीता था 1928 में ठीक है Amsterdam में टुनामें रखोगे था no down करना चाहतो कर लो Amsterdam में ओलंपिक हुआ था और जो individual जीता है 1952 में जीता है ये बहुत popular है KD जादव ठीक है तो इनको आप बिलकुत ध्यान रखेंगे ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगर ये पुछे कि इंडिया ने Olympic में पहला gold medal कब जीता तो आप बोलोगे सर 2008 में किसन जीता अभिनो बिंदरा ने किसके अंदर तो सूटिंग के अंदर तो यहां से तीन question मैंने बता दिये पहला ये कि first individual medal आया KD जादव उदर 1952 में पहली बार team ने Olympic medal जीता 1928 में और first gold medal आया है वो अभिनो बिंदरा ने जीता है आप comment करके बताओगे कि 1952 के Olympic में KD जादव को कौन सा medal मिला था आप सबके comment चाहिए जितने भी आप वीडियो देख रहे हो and yes आपका एक like और एक support प्लीज बनता है तो वीडियो को जितना चाहे आप अपने जितने भी दोस्त हैं, aspirants आपके multiple group होते, SSB group होते हैं क्योंकि इस series में literally बहुत मेहनत कर रहा हूँ, ताकि maximum question आपके यही से फसे, आपको मेहनत दिख भी रही होगी बात करते हैं, common wealth की common wealth 1934 में हमारा common wealth में सबसे पहला medal आया, और अगर मैं gold की बात करूँ, तो वो आया तो 1934 में, first time जो हुआ था, ठीक है चलिए, आगे बात करते हैं, ICC World Cup ICC World Cup में इंडिया को सबसे पहले cup जीत मिली, तो 1983 में किस के खिलाफ तो West Indies के खिलाफ, ध्यान रखेंगे, ASEAN Games में पहला medal मिला है हमें 1951 में, and Hockey World Cup में पहला medal मिला हम 1975 में, इसके ठीक है, चलिए, अगले question पर आते हैं अगला question बहुत famous था, ये भी आपके कौन से paper में आया था, तो ये आपके आया था, F-Cat 1 2021, अच्छे, मुझे बात बताओ ये जो तरीका में आपको पढ़ा रहा हूँ, क्या ये वागई आपको पसंद आ रहा है, कि इस टैप की questions आपको फायदा मिल रहा है purpose ये है कि जो हम 5-6 questions लेके आ रहे हैं, उसके background को पढ़ते पढ़ते, 30-40 questions हो जा रहे हैं, so make sure कि भाई, ये चीज़ें आपको समझ में आएं and अगर आपको अच्छी लगती हैं, तो please feedback करना comment में हमें भी बहुत motivation मिलती है, आपके लिए और अच्छा content लेके आने की, right इसके अलावा हम आपके लिए क्यार कर सकते हैं, you are most welcome आप please बताओ, comment section अपना feedback दो, अच्छा पूरा जो भी है, हम उसको देखेंगे, chemical formula पूछा है, इसको और भी case it का, और वो होता है लिक करूँगा, उनको आपको बिल्कुल ध्यान रखना है ये आप important mark कर लोगे, ठीक है note कर दो, note कर लो, baking soda इसको sodium hydrogen carbonate ये sodium bicarbonate बोलते हैं, chemical name पूछ सकता है NAHCO3 होता है इसको आप super important notice करोगे SIP लिए, super important, ठीक है उसके बाद आएंगे marble पे, marble को हम calcium carbonate बोलते हैं CACO3, इसको आप calcium oxide से confuse नहीं करोगे चूने का नहीं है, ये marble कह रहा है marble मतलब calcium carbonate CACO3, इसके बाद ये important नहीं है, milk of magnesia आप note कर लेंगे, magnesium hydroxide बोलते हैं इसको, इसको MgOH का hold paste बोलते हैं इसके बाद अगर हम बात करें तो आप ये सब छोड़ दो plaster of Paris पे जम करो, plaster of Paris को हम बोलते है calcium sulphate hydrate, CSO4, H2O इसका formula बिलकुल धान से याद रखना धान होना चाहिए, उसके बाद important आपका potas, potas को होता है potassium carbonate, K2CO3 इसका formula होता है इसके बाद आएंगे, quarts आप से नहीं पुछेगा, quicksilver नहीं पुछेगा, salt नहीं पुछेगा, sodium chloride तो बहुत simple है, आपको पता ही होता है sugar पूछ सकता है, sucrose बोलते हैं C12, H12, O11, बोलते हैं and glucose का भी आत रखोगे, C6 C6, H12, O6 इसका भी आप धान रखोगे, glucose का, ठीक है इसके बाद आपका washing soda आया है यह आपका baking soda and washing soda बहुत confuse करता है, बहुत धान रखेंगे sodium carbonate dehydrate Na2CO3.10H2O इसको आप बिल्कुल धान रखेंगे, तो जो मैंने mark किये हैं, वो मैंने आपको बता दिया आपको सारे नहीं पढ़ने हैं, जितने बताएं उतने पढ़ लोगे आपका काम हो जाएगा चलिए, अगले question पर आते हैं मौईने दुल्ला, World Gold Cup जो है, वो किस game से related है, जैसे कि यहाँ पर आपको God of Cricket दिख रहे हैं, तो answer cricket ही होगा, अब जब cricket की बात होई गई है, जब छेड़ दी गई है, तो हम फिलिबी पर भी question आचुका है, गवासकर Border Trophy, Gillette Cup, question आचुका है ICC World Cup ठीक है, इराणी Trophy, जवारलल नहरू Cup, रंजी Trophy, बर्सिया Trophy, सहारा Cup, सिंगर Cup, टाइटन Cup, विजेहाजारे Trophy, विज्डन Trophy and विस Trophy, यह सारे किर्केट के famous tournament से, इनको note-down कर लेना, ऐसे ही मैं random उठाऊँगा, जब भी question आपके previous एक उठाऊँगा, तो आपके लिए ऐसी वीडियो बनाऊँगा, जो कि आपके साथ काफी knowledgeable होगी, तो make sure कि आप इन चीजों को पढ़ते वे जाओ, क्योंकि देखो, दो-तीन चीजें हैं, जो बच्चे अलएड़ी course में ऐसा पढ़ रहना, वो तुमसे आगे हैं, तो अगर तुम इनको देखोगे, तभी उनके बराबरी में आपाऊगे, राइट, चली, आगे बढ़ते हैं, तो guys, I will take your two minutes, in case, if you want to enroll in our AFCAT 2-21 selection badge, तो आप इस course को enroll कर सकते हो, and the best part is, कि आपको इस course के साथ, एक crash course free of course मिल जाएगा, जो कि हमारा 15 July से start होगा, 15 अगर्स तर चलेगा, जो कि live होगा, मतलब आपको हम full course तो देगी रहे हैं, and आपको crash course मिल रहे हैं, एक चीज़ और, कि यार, होता क्या है, कि लोग पहले full course बना देते हैं, फिर crash course बना के उनी बच्चों के नुर का पैसे लेते हैं, defense mania का ये motto नहीं है, हमें पैसों से जादा मतलब नहीं है, हम quality इम बिलीफ करते हैं, so we have decided, कि जो भी बच्चे, full batch का पार्ट होंगे, उन सभी को crash course last 30 days, free of course मिलेगा, जो कि 15 जुलाई से 15 अगस तक चलेगा, so अगर आप अभी भी सोच रहे हो, तो please enroll कर लो, क्योंकि last के जो 30 दिन होते हैं, वो बहुत important होते हैं, full course में जाओगे, वो automatically change होएगा, आपको crash course के अंदर, after 15 जुलाई, चलिए, श्टार्ट करते हैं, बागी ये details हैं, इसके बारे में देख लेना, and result के बारे में अगर आपको जानना हो, तो आप defense menu के इस तो आप खौल लेना, 300 से उपर result में ने पोश्च के हो हैं, अगला question है, तो ये साजहां ने बिल्ड किया था, लाश्ट स्लाइड में, इसके लाश्ट पार्ट वन में मैंने, इन सब के, साजहां के, अकबर का, जहांगीर का, हुमायू का, बाबर का, सब का मैंने real name बताया था, आप मुझे बताना कि, क्या आपको ये real name आज याद थे, अगर नहीं याद हैं, तो अभी जाओगे, इस वीडियो को क्लिक करोगे, और याद करोगे, चीजे ऐसे जलेंगी, मैं आपका एक connection बना के दूँगा, और आपको भी ऐसी पढ़ाई करनी पड़ी, साजा ने बनाया था, जब बात monuments की आही गई है, तो देखते हैं कि भाई, कितने मुगल emperor ने क्या-क्या बनाया है, हमारे भारत के अंदर, तो पहली बात, हुमायू टॉम कहां पे है, तो अपका दिल्ली में है, इसको अकबर जी ने बनाया है, बुलंदर वाजा फदेपुर सिक्री में है, इसको अकबर ने बनाया है, सालिमार बाग स्रीनगर में है, इसको जहांगीर ने बनाया है, अकबर का मगबर असिकंदर आगरा, यहां से मैंने अपनी पढ़ाई पूरी गिती 12 थी Begin by Akbar मतलब अकबर ने अपना ही मगबरा बनवाना शुरू किया था लेकिन जहांगीर ने इसको फिनिस किया था मैं यहां पे गया हुआ हूँ काफी खुबसूरत जगह है Tom of Tom of Ithmadullah आगरा में है साजहा ने बनाया है ताजमहल आगरा में है यह तो सबको पता होगा जग जाहिर है लब स्टोरी साजहा ने बनवाया है रेटफोर्ट दिली का साजहा ने बनवाया है सालिमार गार्डेन लाहोर का साजहा ने बनवाया है जामा मस्जीत दली का साजा ने बनवाया है सौकीन आदमी था, मतलब ताज मल बनवाया ही जा रहे था and yes बीबी का मकबरा औरंगाबाद आजम सा ने बनाया है and सलीम चिस्ती का मकबरा जो फतेपुर सिक्री में में आपे गया हुआ हूँ अकबर ने बनाया है आपको कभी मौका मिले तो आप फतेपुर सिक्री जरूर विजिट करे बुलन दरवाजा फतेपुर सिक्री में ही है आपको पार चलेगा जो बुलन दरवाजा है वो इतना बड़ा है कि उसके जो लकडी के पल्ले होते हैं मैं बहुत पसंद करता हूँ घूमना तो कभी मौका मिले तो आप जाओ चीजों से सीखना सुरू करो आपको भी काफी अच्छा फील होगा लाइप से थोड़ा हटके भी कुछ चीजे करनी चाहिए ताकि नहीं नया ट्राई करोगे तभी वहल होगे कहते हैं कि इन्वेंशन जो होता है वो मतलब भूल गया में निससिटी इस दग की ओफ इन्वेंशन जहां पर जरूर्ट पैदा होती है वहां पर खोज होती है तो आप अपने आपको थोड़ा एक्स्प्लोर करो अगला है the battle of policy कहां पर हुआ था तो आपको याद होगा चलो यह question में आपके लिए दे रहा हूं कि मुझे बताओ चलो बदाई देता हूं अगर मैं बात कुरे बैटल अब बकसर की तो वह था तो यह किनकी बीच में हुआ था यह आप कमेंट करके मुझे बताएंगे मैंने पढ़ाया हूआ है अब जब वर्स की जब यह fight की बात हो रही है तो देख लेते हैं कि जो famous हमारे battles हैं वह कौन-कौन से year में हुआ है अब बैटल अब बैटल अब बैटल अब समुगर्ड यह आपका 169 में हुआ था इनको अब ध्यान रख लोगे ठीक है so thank you for watching guys I hope आपको यह lecture power packed, concise and पसंद आया होगा and अगर दिल से अच्छा लगा है तो please अपने अपने status में, group में share करना with your feedback ताकि और भी लोग इसको देखे thank you so much, expect करता हूँ कि पहले वीडियो का आपने इतना प्यार दिया second वीडियो को भी आप तुछ से कही ज़दा प्यार देंगे जल्दी मिलते हैं आप से part third में, thank you so much and जहिन